यूबा विहारी चिराग पासवान का बयानाया सामने बुले आज की तारीख में सबसे कमजूर सी एम है नितिश कुमार विककट पुतली बनकर रह गए हैं प्यान देते हैं भई आप सेना पर इस तरीके से एक वेक्ति का विरोध करने में ये लोग भूल जाते हैं कि आप सेना का अपमान कर रहे हैं क्या जरूरत है भईया सेना को हर बात में घसीटने की आप कीजे ना नीतियों का विरोध कीजे न आप बोलिए भाईया इस बार का बजट अच्छा नहीं है आप बोलिए कि महंगाई बढ़ रही है इन तमाम बातों को बोलिए जिससे जनता भी सरुकार रखेगी दिक्कत यही है कि यह लोग ऐसे ऐसे विशो को उठाते है जिससे पहली बात तो जनता का कुछ लेना देना नहीं और उपर से भारतिय सेना जिसकी वज़ा से आज यह सुरक्षत यहां पर सांस ले रहे है उनके उपर सवाल उठाकर उनको अपमानत करकर यह लोग अपनी राजनीतिक रोटियां सेखने का यह लोग प्रयास करते हैं और यही चीजे बार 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 बैक फायर होती हैं इन लोग के उपर आज अगर इनकी और यह पार्टी इस परिस्तिती में है कारण ही यही है कि भाईया ये लोग बाटने की राजनीती को जो बढ़ावा देने के लोग प्रियास करते हैं पर इनाम चीजे बैक फायर होती हैं और इन लोग क्या ये हर्श होता है और भी खास का परेचान के लिए जोड़े रहे हैं डीबी नियूस में